Hello friends, welcome to JANI TALKS। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लेके आए हैं आपके लिए mock test। ये जो mock test है ये दूसरा रहने वाला है। इससे पहले हम एक mock test आपके लिए डिस्कस कर चुके हैं जो कंप्लीट पूरा 200 क्वेश्चन का था, जिसको पूरे एग्जाम पैटर्न के साथ बनाया गया था। लेकिन दोस्तों कुछ एक स्टूडेंट जो थे वो कमेंट कर रहे थे कि उसका जो लेवल है वो काफ़ी हार्ड बनाया गया है, इसलिए दोस्तों हमने आज का जो mock test है ये प्रीवियस ईयर पेपर लेके आए हैं आपके लिए, प्रीवियस ईयर का पेपर, जिसमें हम 100 क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे। तो देखते हैं आप इसमें कितना स्कोर कर पाते हैं। और दोस्तों HP secretariat clerk exam के लिए दोस्तों ये हमारे सेकंड mock test है और इससे पहले हम 41 क्लासेस डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो क्लासेस नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को फर्स्ट क्वेश्चन से। और अगर आप इसकी पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, the period when man used both stones and copper tools is known as. पूछा है आपसे, वह काल जब मानव ताम्र और पाषाण दोनों औजारों का प्रयोग करता था तो वह कौन से मतलब यानी कि एज के नाम से जाना जाता था। तो ऑप्शन है monolithic age, chalcolithic age, neolithic age या फिर मेटल एज। तो दोस्तों नियोलिथिक एज जो थी इसके अंत में ही यानी कि इसके एंडिंग में और इसके एंडिंग में ही चालकोलिथिक एज जो थी वो प्रारंभ हुई थी। और दोस्तों मैं आपको बता दूं इसके जो हम आंसर डिस्कस करेंगे जो HPSSC है उसकी ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग डिस्कस करेंगे। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ताम्र पाषाण काल। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ताम्र पाषाण काल। ताम्र पाषाण काल में दोस्तों ताम्र और पाषाण दोनों के जो औजार थे उनका प्रयोग होने लगा था। तो ऑप्शन इसका बी जो है वो सही हो जाएगा। और बात करें नवपाषाण काल की दोस्तों, ये जो वर्ड है ये किसके द्वारा दिया गया था, इसका डिवीजन किया गया था दोस्तों, तो ये किया गया था सर जॉन लुबॉक के द्वारा। नेक्स्ट है, which was the most important divinity of Rigveda. तो ऋग्वेद के सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता कौन थे? दोस्तों इस ऑप्शन में इंद्र नहीं दिया हुआ है, अगर इंद्र होता तो वो सही आंसर होना था, लेकिन इसके ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वरुण। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ऋग्वेद के सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता कौन में से कौन है इनमें से, तो वरुण इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, the introduction of Buddhism into China is traditionally attributed to. चीन में बौद्ध धर्म के प्रारंभ का श्रेय पारंपरिक रूप से किसे दिया जाता है? तो दोस्तों प्रथम शताब्दी में ये दिया जाता है श्रेय कश्यप मतंग को। तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, कश्यप मतंग को दिया जाता है चीन में बौद्ध धर्म के प्रारंभ का श्रेय। तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, कश्यप मतंग। प्रथम शताब्दी की ये बात हो रही है। नेक्स्ट है, the most commonly used coin during the Mauryan period was. Maurya काल के दौरान सर्वाधिक प्रयुक्त सिक्का कौन सा था? तो कौन सा सिक्का प्रयुक्त था मौर्य काल के दौरान? तो ये था दोस्तों कर्षपणा। तो ऑप्शन इसका डी जो है वो सही हो जाएगा, कर्षपणा।
नेक्स्ट है जो काकनी है दोस्तों, ये कौन से साम्राज्य में? विजयनगर साम्राज्य में ही प्रचलित था। नेक्स्ट है in Ashoka administration Rajuk look after, तो आपको बताना है अशोक के प्रशासन में राजूक जो थे वो देखभाल करते थे। तो किसकी देखभाल करते थे दोस्तों? ये करते थे एडमिनिस्ट्रेशन जस्टिस यानी कि न्याय प्रशासन। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये हंड्रेड क्वेश्चन का mock test है आपके लिए, तो इसमें हम जो एक्सप्लेनेशन है क्वेश्चन की वो नहीं करेंगे। अगर आपको एक्सप्लेनेशन की वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके जरूर बता दें, फिर हम mock test को बंद कर देंगे। नेक्स्ट है the Durrani dynasty was founded by, तो दुर्रानी वंश की स्थापना किसने की थी? तो दुर्रानी वंश की स्थापना जो थी दोस्तों वो किसके द्वारा करी गई थी? तो ये करी गई थी अहमद शाह अब्दाली के द्वारा। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। अहमद शाह अब्दाली जो था दोस्तों यह नादिर शाह का सेनापति था, तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, अहमद शाह अब्दाली। और मुर्शिद कुली खान तो जो था दोस्तों इसने स्वतंत्र बंगाल में दोस्तों मुगलों से स्वतंत्र बंगाल का नवाब था पहला, इसने स्वतंत्र बंगाल की स्थापना करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which region of India was Suhrawardi order of Sufism popular. सूफीवादी, सूफीवाद की सुहरावर्दी जो पद्धति है भारत के किस क्षेत्र में प्रसिद्ध थी? तो दोस्तों ये सुहरावर्दी जो पद्धति थी ये प्रसिद्ध थी, कहाँ प्रसिद्ध थी दोस्तों? ये थी पंजाब एंड सिंध। तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, पंजाब एंड सिंध के क्षेत्र में दोस्तों ये पॉपुलर था। अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों जो फिरदौसी है, फिरदौसी सिलसिला, तो वो कहाँ था? तो वो बिहार के क्षेत्र में प्रसिद्ध था। नेक्स्ट है the special feature of financial system of Vijayanagara was, Vijayanagar की वित्तीय प्रणाली का विशिष्ट लक्षण था, इनमें से कौन सा था विजयनगर की वित्तीय प्रणाली का विशिष्ट लक्षण? दोस्तों वो था रेवेन्यू फ्रॉम सी पोर्ट, बंदरगाहों से राजस्व प्राप्ति। तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है which Mughal ruler was ignorant of art reading and writing, तो आपको बताना है कौन सा जो मुगल शासक था पढ़ने और लिखने की कला से अनभिज्ञ था। तो दोस्तों कौन सा मुगल शासक अनपढ़ था? तो यह था अकबर। ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, अकबर। नेक्स्ट है the Maratha chief Sambhaji was executed during the reign of, जो मराठा प्रमुख संभाजी थे इनको किनके शासनकाल के दौरान फांसी दी गई थी? दोस्तों किनके शासनकाल के दौरान? तो औरंगजेब के। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, औरंगजेब ने इन्हें फांसी दी थी। कब? सोलह सौ उनानवे में दोस्तों इन्हें संभाजी और जो कवि कलश थे उनको फांसी दी दी गई थी औरंगजेब के द्वारा। दोस्तों कुछ शर्तें इन्होंने रखी थी और विशेषकर जो इन्होंने इस्लाम जो था उसको कबूल नहीं किया था, इसके कारण इन्हें फांसी दे दी गई थी। नेक्स्ट है sculpture of the Gandhara school reflected the influence of the, Gandhara शैली की मूर्तियों पर इनका प्रभाव प्रतिबिंबित होता है। तो किनका प्रभाव प्रतिबिंबित होता है दोस्तों? तो ये होता है यूनानियों का, यानी कि ग्रीक्स का। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, यूनानी। नेक्स्ट है Jama Masjid in Delhi was built by, Delhi में जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? तो ये करवाया था दोस्तों शाहजहां ने। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। दिल्ली और आगरा की जो जामा मस्जिद है उनका निर्माण शाहजहां के द्वारा करवाया गया था।
और दोस्तों जो मोती मस्जिद है दिल्ली की, वो किसने, उसका निर्माण किसने करवाया? तो औरंगजेब के द्वारा करवाया गया। नेक्स्ट है the famous poet in the court of Alauddin Khilji was. तो अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में प्रसिद्ध कवि कौन था आपको बताना है। तो अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में जो प्रसिद्ध कवि था दोस्तों वो था मीर खुसरो। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, अमीर खुसरो। नेक्स्ट है who among the following scholar was the first to visit India. तो आपको बताना है भारत की यात्रा करने वाला प्रथम विद्वान निम्न में से कौन था? कौन था प्रथम विदेशी यात्री? तो इनमें ऑप्शन डी सही हो जाएगा, फाहियान। तो कब आया था दोस्तों फाहियान? चंद्रगुप्त द्वितीय के समय आया था, जो गुप्त सम्राट थे चंद्रगुप्त द्वितीय, उनके समय आया था। और जो हेनसांग है दोस्तों ये हर्षवर्धन के समय आया था। तो इब्न बतूता जो था दोस्तों ये जो मोहम्मद बिन तुगलक है उसके समय आया था। और मार्को पोलो जो है दोस्तों ये आपके लिए क्वेश्चन है, कमेंट करके बता दें। नेक्स्ट है पुष्यभूति डायनेस्टी रूल्ड ओवर। तो पुष्यभूति वंश का शासन कहाँ पर था? तो दोस्तों कहाँ था? ये था थानेश्वर या फिर कनौज में, बाद में कनौज में हुआ, पहले थानेश्वर उनकी राजधानी थी। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, थानेश्वर। तो दोस्तों जो पुष्यभूति डायनेस्टी है हर्षवर्धन इसी डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट है which was the first newspaper published in India. Bharat में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र कौन था? जो प्रथम प्रकाशित समाचार पत्र था वो कौन था दोस्तों? तो वो था बंगाल गजट। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, बंगाल गजट। 1780 में ये पब्लिश किया गया था दोस्तों जेम्स अगस्टस हिक्की के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Sir Charles Wood dispatch of 1854 deal primarily with. तो किसके साथ डील करता है दोस्तों वुड डिस्पैच 1854? तो ये डील करता है एजुकेशनल रिफॉर्म के साथ। ऑप्शन डी सही हो जाएगा, शैक्षणिक सुधारों के साथ। नेक्स्ट है the first governor general of India was. तो आपको बताना है भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो कौन था भारत का प्रथम गवर्नर जनरल? ये था Lord William Bentinck. Option D सही हो जाएगा। क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में रिपीट होता है। बंगाल का कौन था प्रथम गवर्नर? तो वो था वारेन हेस्टिंग्स। नेक्स्ट है Mahatma Gandhi thought were greatly influenced by. दोस्तों महात्मा गांधी के विचार अत्यधिक किससे प्रभावित थे? तो वो थे दोस्तों भगवत गीता से। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, भगवत गीता। नेक्स्ट है the Cripps mission visited India during the regime of. Cripps mission किसके शासन के दौरान भारत आया? तो कब आया था दोस्तों? ये आया था लॉर्ड लिथनिल्गो के समय। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, लॉर्ड लिथनिल्गो। नेक्स्ट है the idea of constitution of India was first of all given by. भारतीय संविधान का विचार सर्वप्रथम इनके द्वारा दिया गया था। तो किनके द्वारा दिया गया था दोस्तों? तो ये दिया गया था एम एन रॉय के द्वारा। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। 1934 में दिया था एम एन रॉय ने कि संविधान के गठन के लिए संविधान सभा का गठन किया जाना चाहिए, संविधान के गठन के लिए। नेक्स्ट है the constitution of India borrowed the scheme of Indian federation from the constitution of. Bharat के संविधान की भारतीय संघीय योजना किस देश के संविधान से ली गई है? ये ली गई है दोस्तों कनाडा के संविधान से। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, कनाडा इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आयरलैंड से क्या लिया गया है दोस्तों? आयरलैंड से क्या लिया गया है ये आप कमेंट करके बताएं। जो आपके पास है यूएसए, आयरलैंड और यूके है, इनसे संबंधित डिटेल्स में आप कमेंट कर सकते हैं। जिसका कमेंट अच्छा लगेगा, जिसने डिटेल में लिखा होगा उसका मैं पिन कर दूंगा। नेक्स्ट है दोस्तों नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है protection protection and interest of the minorities is envisaged in which article of Indian constitution. तो अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में विचारित है? तो किस अनुच्छेद में विचारित है दोस्तों? यह है आर्टिकल 29। तो ऑप्शन इसका सी जो है वो सही हो जाएगा। 32 में आप सभी को पता है संवैधानिक जो वो है उनके उपचारों का वर्णन है, तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है total number of members in a legislative council should not exceed that of a legislative assembly by. Vidhan Parishad में सदस्यों की कुल संख्या विधानसभा के डैश से अधिक नहीं होनी चाहिए, तो वन, वन, जो एक तिहाई है उससे अधिक नहीं होनी चाहिए, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो बात करें दोस्तों वर्तमान में भारत में भारत के जो कुल स्टेट हैं उनमें से छः जो स्टेट हैं उनमें लेजिस्लेटिव काउंसिल है, तो कौन कौन से ये स्टेट हैं इनसे भी एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। तो ये है आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, महाराष्ट्र, बिहार और उत्तर प्रदेश। तो ये जो मूलतः छः स्टेट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many member of the Lok Sabha must support a motion of no confidence in the government before it can be admitted by the speaker. तो स्पीकर द्वारा स्वीकार करने से पूर्व सरकार में अविश्वास प्रस्ताव का प्रस्ताव लोकसभा के कितने सदस्यों द्वारा समर्थित होना चाहिए? तो ये है ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा 55। नेक्स्ट है the term of Lok Sabha, Lok Sabha का कार्यकाल कब तक बढ़ाया जा सकता है, इसके बारे में क्वेश्चन है। तो दोस्तों ये बढ़ाया जा सकता है कुछ विशेष स्थिति में, एक बार में एक वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है, तो ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। जब 1975 में इमरजेंसी लगी थी दोस्तों तब इसको बढ़ाया गया था। नेक्स्ट है the union council of minister consist of, केंद्रीय मंत्री परिषद में शामिल होते हैं, तो कौन कौन शामिल होते हैं दोस्तों केंद्रीय मंत्री परिषद में? तो इसमें शामिल होते हैं कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और उप मंत्री, तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the five year term of president is calculated from the, तो आपको बताना है जो राष्ट्रपति राष्ट्रपति के पाँच वर्ष के कार्यकाल की गणना कब से शुरू होती है? तो दोस्तों ये शुरू होती है जिस दिन से वह पद ग्रहण करते हैं, डे ही एज्यूम चार्ज, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, जिस दिन वह पद, पद जो है वो ग्रहण करते हैं। नेक्स्ट है the state government responsibility for educational planning is shared by the, शैक्षणिक योजना के लिए राज्य सरकार का उत्तरदायित्व इनके साथ साझा किया जाता है। तो किनके साथ साझा किया जाता है? तो ये किया जाता है दोस्तों ministry of human resources and development, यानी कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है the chief justice of India is appointed by the president, तो आपको बताना है राष्ट्रपति द्वारा भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करी जाती है। तो दोस्तों ये नियुक्ति जो है वो करी जाती है अकेले, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, अकेले, एलोन।
नेक्स्ट है, अगर दोस्तों आपको किसी प्रश्न में डाउट होता है तो आप कमेंट करके जरूर बताएं, लेकिन मैंने आपको बताया ये जो आंसर है ये HPSSC की ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग है। नेक्स्ट है, who is entitled to initiate a bill for constitutional amendments. संवैधानिक संशोधनों के लिए विधेयक प्रस्तुत करने के लिए कौन अधिकृत है? तो कौन है दोस्तों? संसद का कोई भी सदन, तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, either house of parliament. Next है, the election commission hold election for the, तो आपको बताना है निर्वाचन आयोग डैश डैश के लिए चुनाव आयोजित करवाता है। तो आप जरूर कमेंट करके इसका आंसर बताएं। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है parliament, state legislature and post of president and vice president. तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, संसद, राज्य विधानसभाओं, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पदों के लिए। नेक्स्ट है, which state has no Panchayati Raj institution at all. तो किसी, किस राज्य में आपको बताना है कोई भी पंचायती राज संस्था नहीं है। दोस्तों ऑप्शन इसका डी करेक्ट हो जाएगा, नागालैंड में पंचायती राज संस्था नहीं है, तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, which is an extra constitutional and non statutory body. तो आपको बताना है कौन एक स्वतंत्र एंड अवैधानिक निकाय है। दोस्तों इनमें आपको बताना है एक्स्ट्रा जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है वो कौन सी है, तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, नीति आयोग इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, the twenty fifth state in India is, Bharat में पच्चीसवां राज्य कौन है? दोस्तों पच्चीसवां राज्य कौन बना था? तो ये बना था गोवा, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तीस मई दोस्तों उन्नीस सौ सतासी को गोवा भारत का पच्चीसवां राज्य बना था, आपने याद रखना है। और जो अरुणाचल प्रदेश है ये भी उन्नीस सौ सतासी में बना था, मिजोरम जो है ये भी उन्नीस सौ सतासी में बना था, और जो नागालैंड है दोस्तों ये नाइनटीन सिक्सटी थ्री में फुल स्टेट का दर्जा इसे दिया गया था। नेक्स्ट है, how many countries are the member of UN General Assembly. संयुक्त राष्ट्र साधारण सभा के कितने देश सदस्य हैं? तो कितने हैं? वन नाइन्टी थ्री, ऑप्शन एक सही हो जाएगा वन नाइन्टी थ्री। नेक्स्ट है, the Indian Military Academy is at is located at, तो कहाँ है दोस्तों इंडियन मिलिट्री एकेडमी? तो यह है देहरादून में, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, smoking in public place was prohibited nation wide from, तो सार्वजनिक स्थानों में धूम्रपान का राष्ट्रव्यापी निषेध है, तो कब से लागू हुआ था दोस्तों? ये हुआ था दो अक्टूबर दो हज़ार आठ से, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, दो अक्टूबर दो हज़ार आठ। नेक्स्ट है, which is not the philosophy of the constitution of India, इनमें से कौन सा भारतीय संविधान का तत्व या फिर दर्शन नहीं है? दोस्तों वेलफेयर स्टेट भी है, सोशलिस्ट स्टेट भी है, यानी कि पॉलिटिकल इक्विलिटी है, तो और ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, कम्युनिस्ट राज्य नहीं है भारत, तो ऑप्शन इसका जो डी है वो सही हो जाएगा, ये भारत का, भारतीय संविधान का दर्शन नहीं है। नेक्स्ट है, the eighth schedule of the constitution deals with, तो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित है दोस्तों? ये संबंधित है लिस्ट ऑफ रीजनल लैंग्वेज, यानी कि क्षेत्रीय भाषाओं की सूची से। कितनी है टोटल संविधान में? तो यह है बाईस।
नेक्स्ट है permanent hardness of water can be removed by adding, dash dash मिलाकर पानी की स्थायी कठोरता को दूर किया जा सकता है। तो किसको मिलाकर दोस्तों, ये जो वॉशिंग सोडा होता है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। वॉशिंग सोडा को मिलाकर दोस्तों पानी की स्थायी कठोरता को दूर किया जाता है, तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है which is called a strategic metal, तो कौन सी एक धातु जो है वो सामरिक धातु कहलाती है, यानी कि रणनीतिक धातु किसे कहा जाता है, तो ये कहा जाता है टाइटेनियम को। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, टाइटेनियम। नेक्स्ट है which are the ingredients of gun metal, तो आपको बताना है जो गन मेटल है ये किसकी मिश्र धातु है, यानी कि किससे मिलकर बनी होती है। तो गन मेटल में दोस्तों तांबा, टिन और जिंक का मिश्रण होता है, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, तांबा टिन। तांबा इसमें दोस्तों अट्ठासी परसेंट होता है, टिन जो होता है वो टेन परसेंट होता है और जो रिमेनिंग टू परसेंट होता है दोस्तों वो होता है जिंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है wood is the main raw material for the manufacture of, किसके निर्माण के लिए लकड़ी मुख्य कच्चा पदार्थ है। तो दोस्तों जो पेपर है उसके निर्माण के लिए दोस्तों जो लकड़ी है कच्चा पदार्थ है, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, पेपर। नेक्स्ट है reading of the barometer going down is an indication of, barometer के पाठ्यांक का गिरना किसका सूचक है। तो दोस्तों अगर धीरे धीरे गिरे तो यहाँ पर पूछा है तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, रेनफॉल है। अगर एकदम से इसका पाठ्यांक नीचे गिरता है दोस्तों वो तो वो इंडिकेशन होता है स्टॉर्म, तूफान का। लेकिन यहाँ पर है reading of barometer going down is an indication of, यानी कि धीरे धीरे गिरना, तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, रेनफॉल। नेक्स्ट है the safety fuse should have, तो जो सुरक्षा फ्यूज है उसमें क्या होना चाहिए। दोस्तों जो सुरक्षा फ्यूज होते हैं उसमें होना चाहिए high resistance and low melting point, option B सही हो जाएगा। नेक्स्ट है जो आपको कमेंट करके बताना है जो फ्यूज वायर होती है वो किसकी बनी होती है। नेक्स्ट है a transistor is most likely to be found in a, transistor की सर्वाधिक पाए जाने की संभावना है तो किसमें है दोस्तों, तो ये है hearing aid, option B correct हो जाएगा। हेयरिंग एड में दोस्तों ट्रांजिस्टर की पाए जाने की सर्वाधिक संभावना है। नेक्स्ट है विच हार्मोन कंटेन्स आयोडीन, तो किस हार्मोन में आयोडीन होता है, तो किसमें होता है दोस्तों, ये होता है थायरोक्सिन में, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। और टेस्टोस्टेरोन जो है दोस्तों ये क्या है, तो यह मेल का मेल जनन हार्मोन है। इंसुलिन जो है दोस्तों, इंसुलिन की जो कमी हो जाती है तो उसमें क्या हो जाती है, डायबिटीज हो डायबिटीज़ जो है वो बीमारी हो जाती है। जो एड्रेनलिन है दोस्तों ये जब मनुष्य जो है डरता या फिर प्रभावित होता है कुछ भी, तो इसमें जो एड्रेनलिन हार्मोन है उसका स्रावण होता है, जो एड्रेनलिन हार्मोन होता है। नेक्स्ट है only glucose is used for energy requirement by, तो आपको बताना है डैश डैश द्वारा ऊर्जा आवश्यकता के लिए केवल ग्लूकोज का प्रयोग किया जाता है, तो ये किया जाता है ब्रेन के द्वारा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, मस्तिष्क। नेक्स्ट है oxygen is transported to every cell of the human body by, तो मानव शरीर की प्रत्येक कोशिका को ऑक्सीजन किसके द्वारा वाहित होती है, तो किसके द्वारा होती है दोस्तों, ये होती है आरबीसी के द्वारा, red blood cells, option B सही, सॉरी ए जो है करेक्ट हो जाएगा, रक्त लाल रक्त कोशिकाएं जो हीमोग्लोबिन होता है, तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा।
नेक्स्ट है पेर्ल्स आर फॉर्म्ड इनसाइड, मोती किसके अंदर बनते हैं? तो मोती किसके अंदर बनते हैं दोस्तों? ये बनते हैं कस्तूरा। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ऑयस्टर इसका सही आंसर है कस्तूरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है plant which yields fibre as well as edible fruits is. तो आपको बताना है पौधा जो फाइबर और खाद्य फल दोनों उत्पन्न करता है, तो ऐसा कौन पौधा है दोस्तों? वो है बनाना, केला इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है which is a skin disease, कौन सा एक चर्म रोग है? तो चर्म रोग यानी कि स्किन डिजीज आपको बताना है। तो इसमें जो स्किन डिजीज है दोस्तों वो है पेलेग्रा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। और ये होता है दोस्तों विटामिन बी थ्री की कमी से, नियासिन की कमी से होता है। नेक्स्ट है, और बाकी आप सभी को पता है ऑस्टोमलेशिया जो होता है विटामिन डी की कमी से होता है, रिकेट्स भी सेम ही है, ऑस्टोमलेशिया अडल्ट में होता है और रिकेट्स जो होता है ये बच्चों में होता है। नेक्स्ट है which part of the body is affected by drinking alcohol, शराब पीने से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो कौन सा अंग प्रभावित होता है दोस्तों? वैसे तो लीवर और किडनी दोनों होते हैं, ज़्यादा फैक्टर लीवर पर पड़ता है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा लीवर। नेक्स्ट है which is a communicable disease, आपको बताना है कौन सा एक संक्रामक रोग है। इसमें जो संक्रामक रोग है वो है डिप्थीरिया, ऑप्शन ए सही हो जाएगा डिप्थीरिया। नेक्स्ट है a bubble of water shines because of, पानी के बुलबुले के चमकने का कारण क्या है आपको बताना है। तो पानी का जो बुलबुला होता है वो किसके कारण चमकता है? तो ये चमकता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। नेक्स्ट है the dress made out of which material is safe to wear while cooking, तो खाना पकाने के दौरान किस कपड़े से वस्त्र पहनना सुरक्षित है? तो इसमें आपको कौन से कपड़े पहनने चाहिए खाना पकाने के दौरान दोस्तों? तो ये पहनने चाहिए कॉटन के, ऑप्शन ए सही हो जाएगा कॉटन। नेक्स्ट है the freezer in a refrigerator is fitted near the top, तो रेफ्रिजरेटर जो होता है दोस्तों उसमें जो फ्रीजर होता है वो शीर्ष के समीप लगा होता है, तो इसका क्या कारण है? इसका कारण है so that it can cool the whole interior by setting up convection currents, ताकि वह संवहनी धाराओं के स्थापन द्वारा संपूर्ण आंतरिक भाग को ठंडा कर सके। नेक्स्ट है angora wool is obtained from, तो आपको बताना है जो अंगोरा वूल है वो किससे प्राप्त होती है, किसकी नस्ल से प्राप्त होता है? तो ये प्राप्त होती है दोस्तों खरगोश से, रैबिट, ऑप्शन बी सही हो जाएगा रैबिट। अगर यहाँ पर पूछा होता पश्मीना ऊन तो दोस्तों उसका सही आंसर होना था बकरी। नेक्स्ट है the pollutant responsible for ozone holes, ozone छिद्र के लिए उत्तरदायी प्रदूषक कौन है? तो ये कौन सा प्रदूषक उत्तरदायी है दोस्तों, कौन सा पोल्यूटेंट है? तो यह है chlorofluorocarbon C F C, option D सही हो जाएगा। नेक्स्ट है India adopted the five year plan from, Bharat ने पंचवर्षीय योजनाएँ कहाँ से अपनाई थी? दोस्तों ये अपनाई थी दोस्तों कहाँ से? फॉर्मर यूएसएसआर से, तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा यूएसएसआर से दोस्तों भारत ने जो फाइव ईयर प्लान था वो लिया था, तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा यूएसएसआर। नेक्स्ट क्वेश्चन है Which serves as an instrument of decision making in capitalist economy. एक पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में कौन सा निर्णय लेने के माध्यम के रूप में कार्य करता है? दोस्तों इसका ऑप्शन होगा प्राइस मैकेनिज्म, ऑप्शन सी से हो जाएगा मूल्य प्रणाली। नेक्स्ट है which is an indirect tax. तो इसमें इनडायरेक्ट टैक्स का जो एग्जाम्पल है वो है एक्साइज ड्यूटी, ऑप्शन बी सही हो जाएगा एक्साइज ड्यूटी, आबकारी शुल्क। नेक्स्ट है basic regular sorry basic regulatory authority for mutual fund and stock market lies with the. तो म्यूचुअल फंड और स्टॉक मार्केट के लिए जो मूल नियामक प्राधिकार है ये किसके पास है? तो दोस्तों यह सेबी के पास, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, stock exchange board of India. Next है the period of high inflation and low economic growth is termed as. तो उच्च मुद्रास्फीति और निम्न आर्थिक विकास का जो काल है यानी कि ये जो टाइम पीरियड होता है इसे किस नाम से जाना जाता है जिसमें बेरोजगारी भी ज़्यादा होती है और महंगाई भी ज़्यादा होती है, तो उसे कहा जाता है स्टैगफ्लेशन। ऑप्शन सी सही हो जाएगा स्टैगफ्लेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है there was no five year plan in India for third year during. तो किस अवधि के दौरान भारत में तीन वर्षों के लिए कोई पंचवर्षीय योजना नहीं थी? तो कौन सा टाइम पीरियड था दोस्तों? ये था 1966 से 1969 का, तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following was form to suggest means for eradicating black money. तो काले धन के उन्मूलन के लिए उपाय सुझाने के लिए निम्न में से किसकी स्थापना करी गई थी? ये करी गई थी दोस्तों जो चलिया कमेटी है उसकी, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा 1991 में चलैया कमेटी। नेक्स्ट है द गरीबी हटाओ स्लोगन वाज कॉइंड इन। तो गरीबी हटाओ का नारा इसका निर्माण कब हुआ था? तो गरीबी हटाओ का नारा जो है दोस्तों ये कब दिया गया था? ये दिया गया था 1971 में, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और कौन सा फाइव ईयर प्लान था दोस्तों? तो उस वक्त था fifth five year plan. Next है real owner of a company are. Company के वास्तविक स्वामी होते हैं, तो कौन होते हैं दोस्तों? ये होते हैं इक्विटी शेयर होल्डर, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा क्षमता अंशधारक, ऑप्शन सी सही हो जाएगा equity share holder. Next question है in the minimum needs programme the maximum allocation has been made for. न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम में अधिकतम आवंटन किसके लिए किया गया है? तो किसके लिए किया गया है दोस्तों? ये किया गया है रूरल वाटर सप्लाई के लिए, ग्रामीण जल आपूर्ति के लिए। नेक्स्ट है which is the central bank of India. तो कौन है भारत का केंद्रीय बैंक? तो यह है आरबीआई, ऑप्शन डी सही हो जाएगा आरबीआई। नेक्स्ट है who is associated with white revolution. तो आपको बताना है इनमें से कौन श्वेत क्रांति से संबंधित हैं। तो श्वेत क्रांति के जनक जो है वो कहा जाता है वर्गीज क्यूरिन को, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और एम एस स्वामीनाथन जो है ये हरित क्रांति के जनक हैं। नेक्स्ट है who gave the concept of missing women. Missing women का कंसेप्ट किसने दिया था? मिसिंग वुमेन का जो कंसेप्ट है दोस्तों ये प्रसिद्ध अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन के द्वारा दिया गया था, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा अमर्त्य सेन।
नेक्स्ट है which state has maximum production of coffee in India. तो भारत में कॉफ़ी का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में है? तो दोस्तों ये है कर्नाटक। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, कर्नाटक। नेक्स्ट है which is not covered under general insurance. निम्न में से कौन साधारण बीमा के अंतर्गत नहीं आता है? तो आपको बताना है कौन साधारण बीमा के अंतर्गत नहीं आता है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, लाइफ इंश्योरेंस। नेक्स्ट है the average rate of increase of temperature inside the earth with increasing depth is. पृथ्वी के भीतर गहराई बढ़ने के साथ तापमान में वृद्धि की जो औसत दर है वो कितनी है दोस्तों? तो अगर आप 32 मीटर नीचे जाएंगे तो दोस्तों उस पर एक डिग्री सेंटीग्रेड का फर्क पड़ता है, यानी कि एक सेंटीग्रेड, डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर जो है वो राइज होता है। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, 1 degree Celsius for every 32 metre. Next है fault formed on the earth surface are result of. पृथ्वी की सतह पर निर्मित भ्रंश किसका परिणाम है? तो किसका परिणाम है दोस्तों? तो ये परिणाम है दोस्तों टेंशनल फोर्सेस का। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, टेंशनल फोर्सेस। नेक्स्ट है the southern part of India is considered to be less prone to earthquake because. तो दोस्तों भारत का जो दक्षिणी क्षेत्र है, दक्षिणी भाग है, भूकंप के प्रति कम प्रवण माना जाता है, क्योंकि इसका कारण क्या है? तो दोस्तों ये जो है ये एक कठोर स्थायी ब्लॉक है, it is a rigid stable block. Option B सही हो जाएगा। जो, जो दक्षिणी भारत है, यानी कि जो दक्कन का पठार का क्षेत्र है, उसमें आपको पता है जो भूकंप है वो कम देखे जाते हैं, और ज़्यादा जो भूकंप का क्षेत्र है वो कौन सा है दोस्तों? जो उत्तरी जो भारत है वो उत्तरी और पश्चिमी भारत। नेक्स्ट है what is the name given to a mountain form due to folding of crustal rocks by compressing forces. तो आपको बताना है जो संपीड़न बलों द्वारा क्रिस्टल चट्टानों के बलन के कारण निर्मित पर्वत को क्या नाम दिया गया है? तो उनको नाम दिया जाता है बलित पर्वत, यानी कि फोल्ड माउंटेन। तो हिमालय पर्वत जो है दोस्तों यह फोल्ड माउंटेन का एग्जाम्पल है। How much energy the earth radiates back to space in the form of terrestrial radiation. तो दोस्तों आंसर की अकॉर्डिंग इसका आंसर जो है वो 51 यूनिट दिया हुआ है, लेकिन इस क्वेश्चन में मुझे थोड़ा कंफ्यूजन लग रहा है ये जो ऑप्शन है इन सभी में। अगर आपको इसका सही आंसर पता है, कंफर्म्ड है आप, तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। नेक्स्ट है temperate cyclone mainly originate due to. तो आपको बताना है जो शीतोष्ण चक्रवात होते हैं मुख्यतः किसके कारण उत्पन्न होते हैं? तो किसके कारण उत्पन्न होते हैं दोस्तों? ये होते हैं convergence of two contrasting air masses. Option A सही हो जाएगा, दो विपर्यासी वायु संहितियों के अभिसरण के कारण। तो ऑप्शन ए इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following region receive rainfall throughout the year. निम्न में से कौन सा क्षेत्र वर्ष भर वर्षा प्राप्त करता है? तो दोस्तों जो मेडिटेरियन रीजन है, ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। भूमध्य सागरीय जो क्षेत्र है दोस्तों वो वर्ष भर वर्षा प्राप्त करता है। इन ऑप्शन में से इसका सी सही हो जाएगा, Mediterranean Sea.
नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन है, जो मेडिटेरियन सी है दोस्तों इसके साथ कौन कौन सी जो कंट्री हैं वो सीमा साझा करती हैं। नेक्स्ट है ocean current are not caused by, महासागरीय धाराएं इसके कारण नहीं होती हैं। तो किसके कारण नहीं होती हैं दोस्तों? तो ये होती हैं pressure of desert along the coast, यानी कि समुद्र तट पर रेगिस्तानों का दबाव, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट है Chipko movement was started against, Chipko आंदोलन किसके विरुद्ध शुरू किया गया था? तो किसके विरुद्ध शुरू किया गया था दोस्तों? यह है पेड़ों की कटाई के विरुद्ध, cutting of trees, option A सही हो जाएगा। और इसमें महिलाओं ने काफ़ी योगदान दिया था। 1973 में ये आंदोलन जो था इसको अंजाम दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है trans Australian railways runs between, तो ट्रांस ऑस्ट्रेलियन रेलवे है दोस्तों ये किनके बीच चलती है? तो ये चलती है सिडनी और पर्थ के बीच, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, सिडनी एंड पर्थ। नेक्स्ट है which is the largest island of Japan, तो जापान का आपको बताना है सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है। तो सबसे बड़ा जो द्वीप है जापान का दोस्तों वो है होन्शू द्वीप, ऑप्शन सी सही हो जाएगा होन्शू। और जो जापान की राजधानी है दोस्तों टोक्यो, वो किस द्वीप पर स्थित है? तो ये मे भी दोस्तों ऑप्शन ए सही हो जाएगा, जो केशु द्वीप है उस पर स्थित है। नेक्स्ट है grassland in Brazil are known as, तो ब्राज़ील में घास के मैदान जो हैं दोस्तों उनको जाना जाता है कंपोज के नाम से, ऑप्शन बी सही हो जाएगा कंपोज। और जो लानोस हैं दोस्तों इनको दक्षिण अमेरिका के जो उत्तरी देश हैं यानी कि जो कोलंबिया और दोस्तों कोलंबिया और कोलंबिया और वेनेजुएला के दे, देश जो हैं उनमें लानोस घास के मैदान को लानोस के नाम से जाना जाता है। ब्राज़ील में कंपोज और पंपास जो है ये अर्जेंटीना में, और स्टेपी जो है दोस्तों इनको आपको बताना है जो स्टेपी जो है ये कहाँ के प्रसिद्ध जो है ग्रासलैंड हैं। ये नॉर्थ जो एशिया है हमारा उसी सेंट्रल एशिया के अंतर्गत ये जो है सेंट्रल एशिया में ये घास के मैदान पाए जाते हैं। नेक्स्ट है which river does not flow through Pakistan, तो आपको बताना है कौन सी नदी पाकिस्तान से नहीं बहती है। इसमें दोस्तों झेलम, चिनाब और रावी तीनों नदियां बहती हैं, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सही नन ऑफ these, ये तीनों नदियां बहती हैं पाकिस्तान से। नेक्स्ट है ये सिंधु नदी की सहायक नदियां हैं तीनों ही। नेक्स्ट है Dhupgarh is the highest point of, तो धूपगढ़ किसका उच्चतम बिंदु है? तो किसका उच्चतम बिंदु है धूपगढ़? तो यह है दोस्तों जो सतपुड़ा पर्वतमाला है, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा सतपुड़ा। नेक्स्ट है the western disturbance originated over the, तो दोस्तों पश्चिमी विक्षोभ जो है वो कहाँ उत्पन्न होते हैं? तो अरब सागर में भी उत्पन्न होते हैं और मेडिटेरियन सी में भी उत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट है which is also known by the name of Sahyadri range, तो किसे सह्याद्री पर्वतमाला के नाम से जाना जाता है? तो सह्याद्री पर्वतमाला के नाम से जाना जाता है जो वेस्टर्न घाट है उसको, ऑप्शन ए सही हो जाएगा पश्चिमी घाट। नेक्स्ट है truck farming is associated with, truck farming किससे संबंधित है? ट्रक फार्मिंग संबंधित है वेजिटेबल से, सब्जियों से, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा सब्जियां।
नेक्स्ट है the state in South India with a thermal station at Tuticorin. तो तुतिकोरिन में तापीय केंद्र वाला दक्षिण भारत का राज्य कौन सा है? तो कहाँ है तुतिकोरिन? तो यह है तमिलनाडु में। तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, Tamil Nadu. Next question, which is the most urbanised community in India? Bharat में सर्वाधिक शहरी समुदाय कौन सा है? तो सर्वाधिक जो शहरी समुदाय है दोस्तों वो है पारसी। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, पारसी। नेक्स्ट है the programme of community development was launched on. सामुदायिक विकास कार्यक्रम प्रारंभ हुआ तो कब हुआ था? ये हुआ था 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को। तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, second October 1952। नेक्स्ट क्वेश्चन है Bhimsen Joshi has excelled himself in. तो भीमसेन जोशी ने स्वयं को श्रेष्ठ बनाया किसमें? दोस्तों उन्होंने बनाया वोकल म्यूजिक में, कंठ संगीत में। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, कंठ संगीत। नेक्स्ट है Ramon Magsaysay award in is named after the former president of. तो जो रमन मैग्सेसे अवार्ड है दोस्तों किस देश के पूर्व राष्ट्रपति के नाम पर रखा गया है? तो ये तो राष्ट्रपति थे फिलीपींस के। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, पूर्व राष्ट्रपति थे फिलीपींस के। नेक्स्ट क्वेश्चन है Commonwealth Games are held once in dash dash year. तो राष्ट्रमंडल खेल जो है दोस्तों इनका आयोजन 4 वर्षों में एक बार होता है। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, 4 year. Next question, which Indian cricketer was given the title tiger? तो किस भारतीय क्रिकेटर को टाइगर उपाधि दी गई थी? तो फॉर्मर इंडियन कैप्टन दोस्तों मसूर अली खान पटौदी को। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, इन्हें टाइगर की उपाधि दी गई थी, टाइगर पटौदी के नाम से इन्हें जाना जाता था। नेक्स्ट है the term chukker is used in. तो आपको बताना है जो टर्म चोकर है ये किस खेल में यूज़ किया जाता है? तो ये किया जाता है हॉर्स रेसिंग में, घुड़दौड़ में। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा। तो I hope दोस्तों आपको ये जो mock test है पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आई होगी। तो इसमें हमने 100 क्वेश्चन जो है वो डिस्कस कर लिए हैं। तो आप कमेंट करके जरूर बताएं कि आपके कितने क्वेश्चन इसमें सही हुए। तो अगर दोस्तों आपके इसमें 65 टू 70 क्वेश्चन सही हुए हैं तो आपकी तैयारी जो है वो काफ़ी अच्छी मानी जाएगी और आपका जो स्कोर है यानी कि आपके जो सिलेक्शन के चांसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching, God bless you all.